बेचने वाले को काफी नुकसान उठाना पड़ता, नमक बेचने वाले को गधे की चाल समझ में आ गई और उसने उसे सबक सीखाने का फैसला किया, अगले दिन उसने गधे पर एक रुई से भरा थैला लाद दिया, अब गधे ने फिर से वही चाल चली, उसे उम्मीद थी की रुई का थैला अभी भी हलका हो जाएगा, लेकिन गीला रुई, कपास,